नमस्कार दोस्तों, पेंडोरा केपलर के एक नए एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक नहीं करना है तो ठीक है, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि फिर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। एनीवेज गाइस, सो ये वीडियो पे मैं बताने वाला हूँ कि आप स्कैमर्स या स्कैम कंसल्टेंट, स्कैम जॉब्स से कैसे बचे। बेसिकली uh, जब भी आप जॉब ढूंढते हो तो आप क्या करते हो, आप पहले naukri डॉट कॉम पे रजिस्टर करते हो, वहाँ पे रिज्यूम अपलोड करते हो, आप you know Monster dot com पे रजिस्टर करते हो, अपलोड करते हो, फिर आप फेसबुक में बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं वहाँ पे ज्वाइन करते हो, क्विकर में अप्लाई करते हो, ओ एल एक्स पे अप्लाई करते हो, ओ एल एक्स पे भी जॉब पोस्टिंग्स होती रहती है, आजकल तो फेसबुक पे भी होने लगी है। तो एनीवेज गाइस, सबसे जेन्युइन जॉब वही होता है जहाँ पे आपको अगला बंदा अगर कंसल्टेंट है तब ठीक, अगर नहीं है, अगर डायरेक्ट you know company है तब भी ठीक है। एनीवेज, अगर आपको कोई भी you know ऐसे बंदे मिलते हैं जो कि आपको बोल रहे हैं कि you know we can hook you up with an interview, you know it's pretty easy to crack it, job बहुत ही ईजी है, आप कर लोगे, दैट्स ओके, सब कुछ ठीक है। लेकिन अगर कोई आपको बोलता है कि आपको हम लोग करवा देंगे, प्रोसेसिंग के लिए सौ रुपये लगेगा, डेढ़ सौ रुपये लगेगा, कोई कोई तो ढाई तीन हज़ार भी बोलते हैं। अरे भाई, प्रोसेसिंग नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। अगर कंपनी आपको हायर करती है ना, अगर आपको कोई कंसल्टेंट के थ्रू में आप जाते हो और कंपनी अगर आपको हायर कर लेती है, आपके जॉब के एक महीने के अंदर अंदर कंसल्टेंट को पैसे मिल जाते हैं रेफरल के, and that is quite handsome, you know it can raise anyway for domestics it's like five hundred to thousand और टू थाउजेंड रुपीज़। इंटरनेशनल के लिए तो दो तीन हज़ार से स्टार्ट ही होते हैं, वो चला जाता है पंद्रह बीस हज़ार तक, कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है एक एक बंदे के लिए। तो कोई भी एक्चुअली आजकल जॉब इतनी इजी हो गई है, मतलब it's it might be difficult for you guys because maybe आप सही तरीके से ढूंढ नहीं रहे हो। कोई भी जॉब हो, अगर मैं आज जॉब ढूंढने लगता हूँ और मुझे कोई बोलता है कि भाई हम लोग आपको जॉब करवा देंगे, पहली बात तो कोई जॉब करवाता है नहीं, जॉब आपको अपने बलबूते में मिलती है। आपका इंटरव्यू कैसा जाता है वो आप ही पे डिपेंड करता है। कोई अगर आपको बोलता है कि मैं आपका करवा दूंगा, मेरा एचआर के साथ सेटिंग है, ये है वो है, तो मेरी राय यही रहेगी कि do not fall into those traps, do not get into those, because they are practically scammers. They would be asking you, वो आपको मांगेंगे कि हम आपको करवा देंगे, इसके लिए इतना पैसा लगेगा, आपको ऑफर लेटर मिल जाएगा, ऑफर लेटर के आपको इतना पैसा मिलेगा। तो do not fall into those traps. बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है। इवन if मेरे रिज्यूम आज भी पड़े हुए हैं नौकरी वोकरी पे, कॉल्स आते रहते हैं आए दिन कि आ, हमारे पास जॉब है, हम करवा देंगे आपको, प्रोसेसिंग चार्जेस लगेगा बारह सौ तीस रुपये। भाई जॉब आपको मुझे देनी है, आप इंटरव्यू लो, पैसे किस किस बात के प्रोसेसिंग चार्जेस? प्रोसेसिंग चार्जेस आपको लेना है, आप आगे वाले कंपनी से लो ना, मेरी हायरिंग तो हो जाने दो। तो यही रहता है दोस्तों, कोई भी आपको कभी भी कहीं पे भी मिल जाए यही बात बोले तो आप मना कर दो।
दूसरी बात, आ, सबसे secured and the best possible way होता है कि आप अपने दोस्तों से पूछो कौन कौन से कंपनीज में काम करते हैं, बीपीओज में काम करते हैं या कोई भी कंपनीज में काम करते हैं, उनकी इंटरनल जॉब पोस्टिंग निकली है या नहीं है। अगर उनकी कंपनी डिक्लेयर करती है कि हाँ पोस्टिंग निकली हुई है, तो आप अपने दोस्त के रेफरल से वहाँ पे जाके इंटरव्यू दे सकते हो, जो कि बहुत सिक्योर्ड रहता है। कोई कोई कंपनीज में ये होता है कि मैं जितना देखा हूँ कि थोड़ा सा इन्फ्लुएंस तो रहता ही है कि अगर आपका दोस्त कोई काम कर रहा हो सेम कंपनी में, वो अपने मैनेजर से बात करता है, उनके मैनेजर उनके वीपी से बात करते हैं, वीपी एचआर से बात करते हैं, तो थोड़ी मोड़ी तो लीनियंसी मिल जाती है। लेकिन अगर आपको क्वालिटी उसके साथ मैच नहीं करती है तब आपको जॉब नहीं मिल पाती है। लेकिन थोड़ी मोड़ी अगर आप रेफरल से जाओगे अपने कोई फ्रेंड्स या कोलीग्स, प्रीवियस कोलीग्स, तो थोड़ी मोड़ी हेल्प तो मिल ही जाती है। काफ़ी सारे केसेस ऐसे देखे हुए हैं मैंने, थोड़े मोड़े लीनियंसीज मिल जाती है इंटरव्यू में। तो बॉटम लाइन ये है कि कोई भी अगर आपको पैसे मांगता है कोई भी रीज़न से, कोई भी बड़ी कंपनी का नाम देता है कि मैं इस कंपनी में काम करता था, जितने कुछ भी हो जाए, अगर आपको पैसे अपफ्रंट मांगते हैं मना कर दो। जॉब मिलने के बाद भी पैसे मना मांगते हैं मना कर दो। भाई सीधी सी बात है, जॉब मिलने के बाद मैं क्यों पैसे देने जाऊंगा जबकि आपको कंपनी पैसे देनी चाहिए। मुझे साली जॉब मिलेगी तीस चालीस हज़ार रुपये की या दस बारह हज़ार रुपये की जॉब मिलेगी, उसमें से मैं अगर आपको पाँच हज़ार रुपये दे दूंगा तो मैं खुद कैसे ये करूँगा, मैनेज करूँगा। तो जो कि होता है नौजवान जो लाइक एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, जो कि जस्ट जस्ट नए नए ग्रेजुएट या हाई सेकेंडरी पास करके निकले और जो कि जॉब ढूंढ रहे हैं और उनको कभी भी ऐसे कंसल्टेंट्स मिल जाते हैं। कंसल्टेंट ऐसे एकदम भेड़ी के जैसे बैठे हुए हैं ओएलएक्स वोएलएक्स पे, to be very honest with you, मिल जाते हैं, एक्साइटमेंट रहती है, पापा मम्मी से ले लेते हैं दो ढाई हज़ार रुपये दे देते हैं, फिर कंसल्टेंट क्या करता है, पैसा लेके खा के बैठ जाता है, बंद कर देता है फ़ोन। सिम कार्ड तो मिल जाते हैं आजकल सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ रुपये में। तो ये बात एक्चुअली सही नहीं होती है। तो आप देखो, आप अगर, हाँ और एक बात है, अगर आप कोई कंसल्टेंट को ऑफिस में जाते हो और देखते हो कि आ, कौन इंटरव्यू करवा रहा है, कहाँ पे इंटरव्यू हो रही है, आप लोकेशन देखो, आस पड़ोस के दुकान लोगों को पूछो ये कंसल्टेंट कब से यहाँ पे है, ये ऑफिस यहाँ पे कब से बैठा हुआ है। आप अंदर देखो, अंदर जाकर जज करो कि ऑफिस कैसा है कैसा नहीं है। क्योंकि <laughs> मैं एक बार इंटरव्यू के लिए गया था तो ऑफिस में घुसा, ऑफिस में पता ही नहीं चल रहा कि ये कंसल्टेंसी ऑफिस है, कुछ नहीं है, कोई पोस्टर वोस्टर, कोई साइन बोर्ड, कोई कुछ नहीं है। वो रातों रात गायब हो सकते हैं, आपको कोई पता नहीं चलेगा। और वो मुझे थर्टी थाउजेंड एक्चुअली मांग रहे थे एक जॉब के लिए। बताइए, thirty thousand for a job जिसकी सैलरी है पच्चीस हज़ार रुपये। तो एनीवेज, तो ऐसे लोगों से आप दूर ही रहिए। जॉब बहुत है अवेलेबल, फ़िलहाल कम है, लेकिन कोरोना से पहले बहुत जॉब थे। हाल ही में धीरे धीरे ओपन अप हो रहा है सब कुछ, अभी भी ओपनिंग्स काफ़ी सारी चल रही हैं, तो आप देखते रहिए, कोशिश करते रहिए, मिल जाएगा। ऐसे नहीं कि सब कोई बैठा रहता है। तो ये हो गया जॉब्स और स्कैमर्स से बचने का तरीका। आप मेरी सलाह मानोगे तो आपके पैसे वेस्ट नहीं होंगे, आपको जॉब भी मिल जाएगी और आपको दो पैसा किसी को देना भी नहीं पड़ेगा। वीडियो अच्छी लगी तो आप दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। साइड में बेल वाला आइकन है उसको भी दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन की घंटी बजती रहे जब भी वीडियो पोस्ट करूँगा तो। Anyways guys, it was really nice catching up on all of this and it was also nice sharing all my thoughts on this. अगर आपको कोई भी कुछ भी चीज़ों के बारे में पूछना हो, कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मैं टाइम टू टाइम चेक करता रहता हूँ, रिप्लाई करता रहता हूँ। तो thanks for sticking around, have a great day, have thanks for sticking around, have a great day ahead guys.